हेलो फ्रेंड्स, हमारी सोसाइटी में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बिलीव you मी, और ये बहुत ग्लेयरिंग इशू है कि आज के डेट में लैक्स ऑफ ऐसे पेरेंट्स हैं जो लोनलीनेस के शिकार हैं, एंजाइटी डिप्रेशन के शिकार हैं। And fundamental problem with their bodies is that there is no fundamental problem. The problem is कि उनके किड्स उनसे miles and miles, thousands of miles away रह रहे हैं। And let me narrate an example. मैं आंटी से मिलने गया, आंटी से पूछा, और आंटी विक्रम का कैसा चल रहा है? आंटी वाज सुपर, बेटा वो अभी वाइस प्रेसिडेंट बन गया है गोल्डमैन सैक्स में, न्यूयॉर्क में। अब उसकी पगार हो गई है 2 करोड़ रुपए and ESOPs as well, and next promotion में तो वो डायरेक्टर फाइनेंस बन जाएगा। वाओ आंटी, विक्रम तो बहुत अच्छा कर रहा है। हाँ बेटा, बहुत सुख है, गाड़ी दे दी है, इतना अच्छा फ्लैट हमको दे दिया है, मेड्स हैं, हेल्थ केयर का कोई इशू नहीं है। आंटी खुश होना। क्या बताऊं बेटा, खुश तो नहीं हूं। अंकल की भी तबीयत आजकल ठीक नहीं रहती है। हम दोनों मियाँ बीवी इतने बड़े फ्लैट में सारा दिन बहुत अकेला फील करते हैं। हाँ, विक्रम हर दिन एक व्हाट्सएप कॉल या जूम कॉल तो कर लेता है, पोता पोती बहू का सबका चेहरा तो देख लेते हैं, बट अच्छा नहीं लग रहा बेटा, लोनलीनेस हमें अंदर से खा रही है। नाउ इसका एक बहुत आप सीधा सा हिस्ट्रियोनिक्स कर सकते हो, बोल सकते हो अरे विक्रम देख, विक्रम विक्रम अपने करियर के लिए अपने माँ बाप को इग्नोर कर रहा है। बट विक्रम को उस करियर के पाथ पे किसने पुश किया? हमारी सोसाइटी ने। बचपन में हर बच्चे को कहा जाता है बेटा हम मिडिल क्लास से हैं, पापा बहुत मुश्किल से तुम्हें पढ़ा रहे हैं, तुम बड़े होके बहुत बड़े इंसान बनना, क्लास में फर्स्ट आना, यूनिवर्सिटी टॉप करना, आईआईटी में जाना, आईआईएम्स में जाना, बड़ी एमएनसीज में काम करना, बहुत पैसे कमाना। एंड इन द प्रोसेस फिर वो बच्चा जब उस रैट रेस का हिस्सा बन जाता है, ट्रेडमिल पे चल पड़ता है, अब उस ट्रेडमिल से वो छोड़ नहीं सकता। <coughs> इतना पैसा कमाने के बाद क्या वो विक्रम अब इंडिया आ सकता है? इंडिया में उसको कमेंसुरेट सैलरी नहीं मिलेगी। And in the worst case क्या वो छोटे से रायपुर में या आसनसोल या दुर्गापुर या कानपुर या आगरा या for that matter a city like Calcutta, इसमें आप आ सकता है वो? ऑफ कोर्स not, because उसको एक लाइफस्टाइल की हैबिट हो चुकी है, उसके किड्स को उस टाइप के लाइफस्टाइल की हैबिट हो चुकी है। वो क्या यहाँ पे आके ट्रेडिशनल किराने की दुकान पकड़ेगा? Of course not. सो अब ये एक बहुत बड़ा विडंबना हो गया है। पेरेंट्स शुरुआत में यूएस जाते थे when they were healthy and बहुत सेल्फीज खिंचाते थे, पूरा यूरोप घूम लिया, पूरा यूएस घूम लिया, खूब फेसबुक पे फोटोज लगा ली, हाँ विमला जी बहुत मजा आया, यूरोप जाके आए, यूएस जाके आए। बट अब शरीर उतना साथ नहीं देता कि वो ट्रैवल कर पाए इतना एक्सटेंसिव। वहां जाके वो मेडिकल फैसिलिटीज का एक बहुत बड़ा पेन है। सो विक्रम अपने high pressure investment banking job में वो टाइम भी नहीं निकाल सकता। बहू को भी उतनी आदत नहीं है इंटरफेरेंस की, सो कॉल्ड इंटरफेरेंस, because वो उसको एक आदत हो चुकी है इंडिपेंडेंट लाइफ की, वो भी अपना जॉब करती है। सो दादा दादी अगर न्यूयॉर्क चले भी जाए तो कितना दिन रह पाएंगे? फॉर that matter अगर कोई आसनसोल, दुर्गापुर, रानीगंज बेल्ट से बैंगलोर भी चला जाए उन सुपर स्पेशलिटी कॉम्प्लेक्सेस में जहां सब एमेनिटीज है, स्विमिंग पूल से लेके club house and park, but parents का वो यारी दोस्ती, वो सिंघाड़ा चाय, वो तो नहीं है। So in that process they cannot shift, the kid cannot shift back, they cannot shift to the kid. इसका सोल्यूशन क्या है और who is to blame? No one is to blame for it. ये एक एरा था जहां पे हमारी सोसाइटी में सब भागे थे। मे बी पोस्ट कोविड अब ये रियलाइजेशन आ रहा है कि हम क्यों भाग रहे हैं, but maybe it's too late for at least our generation, because हम अब उस लाइफस्टाइल में उस, क्योंकि क्या है ना, ये Goldman Sachs vice president, director finance, दो करोड़ रुपए, ये अब हम अपनी आइडेंटिटी का पार्ट बना चुके हैं। इसके बिना हम बैंकरप्ट सा फील करेंगे कि अरे ये आइडेंटिटी किसी ने मेरे से छीन लिया है, vice president at Goldman Sachs, and वो दो करोड़ की सैलरी, ईसॉप्स, वो गाड़ी, वो बंगला, उसके अगेंस्ट वापस जाओ रानीगंज में और अपने पेरेंट्स के साथ रहो तो करोगे क्या? बेटे इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ रहे हैं, अब क्या वो वापस जाके उस रानीगंज के उस छोटे से स्कूल में पढ़ेंगे? Of course not. सो इसका क्या सोल्यूशन है? I don't know, because as far as medical care for these elderly people is concerned, there are startups जो अब इसके ऊपर वर्क कर रहे हैं। बट क्या ये पेरेंट्स अपने किड्स को फोर्स कर सकते हैं कि please spend time with us? Can they tell them that okay we are legally entitled to some care? जैसे चाइना में, if you are not aware, there is a well documented law where parents can take their kids to court and sue them कि भाई आप मेरा केयर क्यों नहीं कर रहे, we brought them up, we raised them and now they are neglecting us. So China में अगर आप एक माइग्रेंट वर्कर है, you are legally bound to spend time with your parents, take care of them. India में कल्चरली ये बहुत फिट नहीं होता है कि हम अपने किड्स को फोर्स करें। पेरेंट्स will rather से कि हम अपनी लाइफ में सैक्रिफाइसेस कर लेंगे, हमारा किड तो आगे बढ़ रहा है। एंड वो किड अपने किड को भी वैसे ही कंडीशन करेगा अगर कि भाई तुम भी लाइफ में रैट रेस का हिस्सा बन जाओ, आगे बढ़ो, एंड तुम भी vice president at Bank of America Merrill Lynch बन जाओ, या तुम भी वाइस प्रेसिडेंट एट फेसबुक बन जाओ। तो ये सिलसिला चलता रहेगा। इसका क्या सोल्यूशन है, we don't know, because वो साल में हफ्ता भर बच्चे मिलने आ भी जाते हैं, parents are not very happy in most cases. Some cases this complete emotional detachment और best win win for everyone है। पेरेंट्स को वो मटेरियल कंफर्ट मिल गया है, किड्स को अपना करियर मिल गया है, there is no sadness. But इस केस में जिसको मैंने शुरुआत में डिस्क्राइब किया, there is a lot of sadness, there is no solution to this. इसका एक ही प्रोबेबली सोल्यूशन है कि आप अगर ऐसी आंटी अंकल के बगल में हैं and you are in a situation कि आप उनके पास जाके कुछ टाइम स्पेंड कर सकते हैं, please do that. Take care of their loneliness. At this stage of life they don't want anything else but care, concern. कोई उनके साथ टाइम स्पेंड करे, यही उनके लिए बहुत बड़ा बात होता है। आपका इस वीडियो के ऊपर क्या कमेंट्स है, I would love to hear from you, specially जब आज वेस्टर्न फिलोसफी को एमुलेट करके हम भी मदर्स डे मना रहे हैं, कुछ दिन बाद फादर्स डे बनाएंगे, तो क्या हम एक्चुअली अपनी लाइफ में पेरेंट्स के लिए कुछ कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे? ऑफ कोर्स इसमें कोई blame, no one is to blame for here, because वो एक पूरा सोसाइटी का ऐसा पैटर्न ही बन चुका है कि अब we are helpless. But in the process क्या कुछ कंस्ट्रक्टिव सॉल्यूशंस आ सकते हैं इसमें, let's discuss in the comment section.